दोस्तों, क्या आप भी अपने गूगल पे के यूपीआई पिन को भूल चुके हैं या आपके यूपीआई पिन के बारे में किसी को पता चल गया है या आप अपनी यूपीआई पिन को किसी अन्य कारणों से बदलना चाहते हैं, तो आज आप बिल्कुल दोस्तों आप सही वीडियो पर आ चुके हैं, क्योंकि आज की इस वीडियो में दोस्तों मैंने आपको स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस बताया है जिसकी सहायता से दोस्तों आप अपने गूगल पे के यूपीआई पिन को बेहद ही आसानी से चेंज कर सकते हैं और आपको इस टॉपिक पर यूट्यूब पर कोई भी ऐसी वीडियोज़ देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। कैसे आप अपने गूगल पे के यूपीआई पिन को चेंज कर सकते हैं इसके बारे में जानने के लिए दोस्तों वीडियो को लास्ट तक का देखते रहिए। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। लेकिन दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी मेरी, इस, इस वीडियो को लाइक कर देना। उसके बाद दोस्तों जो सब्सक्राइब का बटन आपको दिखता है ब्लैक कलर का, इसके ऊपर क्लिक करके आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। साथ ही बगल में घंटी आएगी, घंटी को दबा के ऑल पे सेट कर लेना। और नीचे दोस्तों कॉमेंट में आपको नाइस वीडियो या फिर गुड वीडियो लिख के कॉमेंट कर देना है, ताकि मुझे भी पता चले कि आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही है कि नहीं आ रही है। ठीक है, अब दोस्तों मैं आपको बताता हूँ कि कैसे आप अपने गूगल पे के यूपीआई पिन को चेंज कर सकते हैं यानी बदल सकते हैं। इसके लिए आपको गूगल पे एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है इस प्रकार से। जैसे दोस्तों आप गूगल पे एप्लीकेशन को ओपन करते हैं तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाता है। ऊपर दोस्तों आपको राइट साइड में आपका जो प्रोफाइल फोटो दिखता है, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। ठीक है, जैसे दोस्तों आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों आपको बैंक अकाउंट देखने को मिलेगा, तो आपको बैंक अकाउंट के ऊपर क्लिक करना है। अब दोस्तों आप अपने गूगल पे अकाउंट में जितने भी बैंक अकाउंट को ऐड करे करके रखे हुए होंगे वो सभी बैंक आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। आप जिस भी बैंक अकाउंट का UPI Pin change करना चाहते हैं उस बैंक अकाउंट को आप सिलेक्ट कर लीजिए। ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरे भी बैंक अकाउंट इसमें दो ऐड है, तो मैं नीचे वाला जो बैंक है बैंक ऑफ इंडिया, इसका UPI Pin change करना चाहता हूँ, तो इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों इस, इस प्रकार का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। आपको नीचे जाना है। नीचे दोस्तों आपको फॉरगेट यूपीआई पिन का ऑप्शन देखने को मिलेगा। यहाँ पे आप जैसा कि देख सकते हैं आपको फॉरगेट UPI पिन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। ठीक है, जैसे दोस्तों आप यहाँ पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पर दोस्तों आपको कार्ड डिटेल्स पूछा जाता है। इसके लिए दोस्तों आपको आपके एटीएम या फिर डेबिट कार्ड जो है उसका लास्ट सिक्स डिजिट ऊपर डालना है। नीचे दोस्तों आपको आपके एटीएम कार्ड की एक्सपायरी मंथ और ईयर डालनी है। तो मैं यहाँ पर अपनी कार्ड डिटेल डाल लेता हूँ और आपको आगे का प्रोसेस बता देता हूँ। दोस्तों एटीएम कार्ड या डेबिट कार्ड की डिटेल डालने के बाद राइ, राइट साइड में आपको एरो का बटन दिखेगा, आपको एरो वाले बटन पे क्लिक करना है। जैसे ही दोस्तों आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी भेजा जाएगा और वो ओटीपी दोस्तों ऑटोमेटिकली यहाँ पर वेरीफाई हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों नीचे आपको राइट का निशान दिखाई देगा, आपको राइट वाले निशान पर क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप राइट वाले निशान पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर दोस्तों आपको आपके एटीएम कार्ड का जो पिन है वो पूछा जाता है, तो आपको आपके एटीएम कार्ड का जो पिन है उसे आपको एंटर कर देना है और नीचे राइट वाले निशान पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपसे नया यूपीआई पिन बनाने के लिए पूछा जाता है, जो भी यूपीआई पिन आप नया बनाना चाहते हैं वो यहाँ पर आप एंटर कर दीजिए। यहाँ पर यूपीआई पिन आपको चार डिजिट का हो सकता है या फिर छः डिजिट का भी हो सकता है। कई बैंकों में यूपीआई पिन चार डिजिट का होता है, कई बैंकों में छः डिजिट का होता है। अगर आप एसबीआई वगैरह यूज़ करते हैं तो आपको छः डिजिट का यहाँ पर यूपीआई पिन बना लेना है। उसके बाद दोस्तों नीचे आपको राइट का निशान दिखाई देगा, आपको राइट वाले निशान पर क्लिक करना है। फिर से दोस्तों आपको वही वाला यूपीआई पिन डाल देना है जो आप बनाना चाहते हैं कंफर्म करने के लिए, और उसके बाद दोस्तों नीचे आपको राइट वाले निशान पर फिर से क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं हमारा यूपीआई पिन बदलने के लिए तैयार हो चुका है और यूपीआई पिन यहाँ पे चेंज हो चुका है, यहाँ पर आप जैसा कि देख सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपको लाइव प्रूफ करके दिखाया कि कैसे आप अपने गूगल पे अकाउंट में किसी भी बैंक का यूपीआई पिन कैसे चेंज कर सकते हैं। दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और आप समझ गए होंगे कि गूगल पे का यूपीआई पिन कैसे चेंज करते हैं। अगर दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई है, इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला है तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना, क्योंकि दोस्तों एक वीडियो बनाने के लिए हमें काफ़ी ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है, तभी जाके आपके लिए हम वीडियो बनाते हैं। तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना और ऐसी और वीडियो देखने के लिए चैनल को यार सब्सक्राइब करके घंटी को प्रेस करके ऑल पे सिलेक्ट जरूर कर लेना। तब तक के लिए दोस्तों आप अपना ख्याल रखें। Good bye and take care.